हेलो स्टूडेंट, जय हिंद। फाइनली आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, यहाँ पर जितने भी आईटीआई में एडमिशन लेने वाले स्टूडेंट हैं, तो फाइनली आप लोगों के लिए यहाँ पर एक नई अपडेट आई हुई है। और यहाँ पर देखिए, आप लोगों को मैं बताऊंगा कि आप लोग अपना बायोमेट्रिक और यहाँ पर janch parchi यानी चेक स्लिप आप लोग कहाँ से डाउनलोड करेंगे 2024 का, क्योंकि यहाँ पर बिहार बोर्ड की तरफ से फाइनली जारी हो चुका है। और साथ में कैसे आप लोग भरेंगे, कहाँ से आप लोगों को भरवाना है, फाइनली सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो आपको वीडियो कंटिन्यू पूरा एंड तक वॉच करना, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। देन आप लोग चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं, तो आप लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए, क्योंकि यह आईटीआई का एकमात्र ऐसा चैनल है जो आप लोगों के एग्जाम से लेकर के आप लोगों को गवर्नमेंटेड आईटीआई में अच्छे ट्रेड से एडमिशन दिलाने तक आप लोगों के साथ रहता है। जो भी अपडेट, जो भी जो भी खबर आप लोगों की आती है तो सबसे पहले आप लोगों को हमारे चैनल द्वारा आप लोगों को बताई जाती है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों का बिहार बोर्ड का ऑफिशियल वेबसाइट है और इसी वेबसाइट पर आप लोगों को आना है, ठीक है। तो यहाँ पर जब आएंगे आप लोग तो देखिए डाउनलोड वाले सेक्शन में यहाँ पर आप लोगों का दिया गया है check slip and biometric for from for ITICAT-2024, ठीक है। सिंपली इसी पर आपको क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करते हैं तो आप लोगों के सामने डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा और इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। जैसे कि मैं डाउनलोड कर लिया हूं, आप लोगों को दिखा दे रहा हूं। तो यहाँ पर देखिए यह ओपन होकर आ चुका है और यहाँ पर देखिए आप लोगों का यह janch parchi है, इसे भी आप लोगों को भरवाना है। और इसके बाद आप लोगों को नीचे आएंगे तो आप लोगों को बायोमेट्रिक आइडेंटिफिकेशन रिपोर्ट का फॉर्म भी आप लोगों को देखिए मिल रहा है और यह 2024 का फाइनली आप लोगों का आ चुका है। तो आप लोग इसे जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए और इसका प्रिंट आउट करा करके आप लोग रख लीजिए और इसको भर लीजिए। तो कैसे भरना है आइए ये भी मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोगों को मिल जाता है बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2024। और यहाँ पर देखिए पहले आप लोगों को मैं janch parchi भरने को बता रहा हूँ। और देखिए उम्मीदवार द्वारा स्वयं संतुष्टि लिपि में भरा जाएगा, ठीक है। जो स्टूडेंट यहाँ पर आईटीआई में पास आउट हुए हैं एडमिशन के लिए, जिनको एडमिशन लेना है वही स्टूडेंट यहाँ पर इसको भरेंगे और आप लोग कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, आप लोग इसे खुद भरेंगे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए आप लोग इसको पेन ले लीजिएगा और इसके बाद इसे भरना स्टार्ट कर दीजिएगा। तो देखिए आप लोगों का जो नाम है वो पहले आप लोग यहाँ पर हिंदी में लिखिएगा, इसके बाद आप लोगों का नाम कैपिटल लेटर में अंग्रेजी में लिखिएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप लोगों का जो आईटीआई का रोल नंबर है, ठीक है, जो आपके एडमिट कार्ड पर दिया है वो आपको भरना है। इसके बाद आपका कैटेगरी क्या है वो भरना है। और आप लोगों का जो रैंक आया हुआ है वो ओपन मेरिट मेरिट पे आपका कितना रैंक है और कैटेगरी से आपका कितना रैंक है वो आपको लिखना है यहाँ पर। और डिस्ट्रिक्ट आपका सीट कितना है और यहाँ पर कैटेगरी है क्या है वो आपको लिख लेना है, ठीक है। तो यानी फाइनली यह आपका तीसरे ऑप्शन में आपको रैंक पूरा लिखना है। इसके बाद आपके फादर का नाम यानी पिता का नाम क्या है वो लिखना है हिंदी में। इसके बाद यहाँ पर अस्थायी पता, आप लोगों को पूरा पता आप लोगों को यहाँ पर भरना है। इसके बाद आपका छः नंबर में दिया गया है विद्यालय जहाँ से तत्काल अध्ययनरत रहे हैं, जहाँ ले जहाँ से आप लोग टेंथ पास किया, ट्वेल्थ पास करके आईटीआई कर रहे हैं या कॉलेज पास करके आईटीआई कर रहे हैं तो उस कॉलेज या स्कूल का आप लोग नाम लिखना है आपको यहाँ पर। इसके बाद आपका पहचान चिन्ह लिखना है, तो आपके फेस पे या कहीं आपके बॉडी पे कोई एक निशान जैसे तिल का हो गया या कट मार्क हो गया वो आपको लिख लेना है। इसके बाद देखिए आईटीआई एवं संबंधित जिला जहाँ के लिए अभ्यर्थी ITICAT-2024 में प्रवेश पात्रता प्राप्त है। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों को जिस आईटीआई यहाँ पर आपको जो आईटीआई कॉलेज मिलेगा वही आपको यहाँ पर भरना है। तो आप लोगों का जब अलॉटमेंट ऑर्डर आएगा, ठीक है, तो उसमें आप लोगों का डिटेल्स दिया रहेगा, आईटीआई कॉलेज का नाम भी दिया रहेगा, तो वही आपको यहाँ पर फिल करना है। और यहाँ पर देखिए आपका फ़ोन नंबर जो कि आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन करते समय दिया हुआ है वो भी आप लोग देख सकते हैं या फिर कोई और भी दे सकते हैं। और मोबाइल नंबर भी आप लोग दे सकते हैं। इसके बाद ईमेल आईडी और आधार संख्या आप लोग भर लीजिएगा। इसके बाद आप लोग जब जिस दिन आप लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने जा रहे हैं वो दिनांक यानी डेट आप लोग रखिएगा यहाँ पर, ठीक है। और इसके बाद देखिए उम्मीदवार का हस्ताक्षर, जो भी स्टूडेंट का यहाँ पर एडमिशन होना है वही यहाँ पर हस्ताक्षर अपना करेंगे। और यहाँ पर देखिए साक्षात्कार समिति के लिए उपयोग के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट इसके साथ आपको लगाना है। तो देखिए आपका हाई स्कूल का यानी टेंथ का आपका मार्कशीट, सर्टिफिकेट और लगेगा और इसके बाद औपबंधिक प्रमाण पत्र भी आप लोगों का लगेगा। इसके बाद आईटीआई का मूल प्रवेश पत्र लगेगा। आईटीआई का प्रवेश पत्र पर चिपकाए गए छः प्रति आपका फोटो रहेगा पासपोर्ट साइज का। इसके बाद आप लोगों का निवास प्रमाण पत्र रहेगा और जाति प्रमाण पत्र रहेगा, ठीक है। और यहाँ पर दिया गया है आवासीय मूल प्रमाण पत्र रहेगा आपका, ठीक है। और इसके बाद छठवां है आपका ITICAT-2024 के अनुसार ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर अस्थायी निवास जो कि डीएम एसडीएम अचलाधिकारी द्वारा मूल प्रमाण पत्र आपका लगेगा, ठीक है, ईडब्ल्यूएस के लिए। और यहाँ पर देखिए संस्थान जहाँ अंतिम बार पढ़ाई कर रहे हैं वहाँ का मूल आचरण प्रमाण पत्र यानी कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपके स्कूल से जो बना है वही आपका लगेगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए बता रहा है खुद कि जहाँ से आप लोग अंतिम बार पढ़ाई कर रहे हैं वहाँ का आचरण प्रमाण पत्र आपका लगेगा, तो आप लोग अपने स्कूल से बनवा लीजिएगा। इसके बाद देखिए सैनिक कोटा के आरक्षित सीट पर दावा हेतु उपयुक्त पदाधिकारी का निर्गत प्रमाण पत्र आपका लगेगा, तो ये सैनिक कोटा के लिए है। तो यहाँ पर देखिए सैनिक कोटा के लिए जो भी प्रमाण पत्र यहाँ पर दिया गया है, आप लोग इसे अगर सैनिक कोटा से ले रहे हैं एडमिशन तो आप लोग इसको रीड कर लीजिएगा। तो यहाँ पर नौवां देखिए आप लोग का दिया गया है ITICAT का विवरण पुस्तिका कंडिका के अनुसार दिव्यांग प्रमाण पत्र अगर आपके पास है तो आप लोग वो भी ले लीजिएगा। अगर आप दिव्यांग है तब आपके पास रहेगा, बाकी लोगों के पास नहीं रहेगा, ठीक है। और आईटीआई सी ए टी दो हज़ार चौबीस की विवरण पुस्तिका उल्लेखित नियमों के अनुसार अवश्य अन्य प्रमाण पत्र क्रमांक संख्या को छोड़कर उपरोक्त प्रमाण संलग्न किए गए हैं। ठीक है, तो आप लोगों ने कितना यहाँ पर documents लगाया है वो यहाँ पर आपको लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर जांच अधिकारी का हस्ताक्षर होगा और यहाँ पर देखिए आप लोगों का आयु जो है माध्यमिक शिक्षा समकक्ष परीक्षा मूल औपबंधिक प्रमाण पत्र, जन्मतिथि जो आप लोगों के टेंथ के मार्कशीट सर्टिफिकेट पे आपका यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ है वही आपको यहाँ पर लिखना है। इसके बाद शैक्षणिक योग्यता आपको लिखना है, वर्ष किस में किस सन में आप लोगों ने टेंथ पास किया है वो आपको यहाँ पर भरना है। ठीक है, और यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर दिया गया है प्रवेश पत्र के आधार पर निर्धारित आईटीआई के लिए पात्रता। तो प्रवेश पत्र के आधार पर आईटीआई एवं संबंधित जिला का नाम, ठीक है, आपको जो आईटीआई कॉलेज मिला है वो उसका नाम और इसके बाद उस जिला का नाम आपको लिख देना है। इसके बाद आवासीय योग्यता आपको लिखना है, जो कि प्रस्तुत आवासीय प्रमाण पत्र निर्धारित सक्षम पदाधिकारी द्वारा निर्गत किए गए या किया गया है। इस प्रमाण पत्र के आधार पर निवास कोटि को विवरण पुस्तिका कंडिका के आधार पर आवासीय योग्यता संतुष्ट करते हैं या नहीं करते। ठीक है, तो आप लोगों का जो प्रमाण पत्र है उसका यहाँ पर यहाँ पर नंबर लिख देना है आवासीय योग्यता का। ठीक है, और इसके बाद आपका पहचान का सत्यापन करना है। आप लोगों को यहाँ पर बाएं अंगूठे का निशान यहाँ पर थंब लगा देना है। ठीक है, और आप लोग नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए हिंदी में अंग्रेजी में आप लोगों का नाम रहेगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए जांच पदाधिकारी के सामने उम्मीदवार का हस्ताक्षर होगा, जो कि हिंदी में अंग्रेजी में। ठीक है, तो आप लोग इसको बाद में भरिएगा जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, तो जहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उनके सामने ही आपको यह भरना है, आप लोग पहले मत मत भर दीजिएगा। ठीक है, और यहाँ पर देखिए आप लोगों का दिया गया अनारक्षित कोटि में सम्मिलित अनारक्षित कोटि के उम्मीदवारों तथा आरक्षित कोटि के अन्य उम्मीदवार यहाँ पर अपना जाति भरेंगे और प्रमाण पत्र का यहाँ पर नंबर भर देंगे। इसके बाद देखिए आप लोग नीचे आएंगे तो नीचे भी आप लोगों को स्वास्थ्य परीक्षण वाला यहाँ पर देखिए दिया गया है। चिकित्सा पदाधिकारी द्वारा निर्गत स्वास्थ्य जांच के योग्य अयोग्य पाए गए। ठीक है, तो आप लोगों ने यहाँ पर साइन कर, कर देना है। और यहाँ पर देखिए उम्मीदवार जिला औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान के लिए पात्रता प्राप्त का नाम एवं चयन किए गए पाठ्यक्रम की सूची। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों का यहाँ पर संस्थान कौन सा है और आपको कौन सा ट्रेड मिला है वो यहाँ पर लिख देना है और दिनांक आपको डाल देना है, इसका आपको यहाँ पर साइन कर देना है। और देखिए ऑनलाइन आवंटित पाठ्यक्रम एमए एवं औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, आप लोगों का कैटेगरी वाइज आपका जो रैंक है ओपन मेरिट के आधार पर है, डिस्ट्रिक्ट मेरिट के आधार पर है, वो आपको यहाँ पर भरना है। इसके बाद आपका संस्थान का नाम भरना है और शाखा भर देना है। ठीक है, और आप लोग नीचे आएंगे तो यह फाइनली आपका janch parchi जो है फाइनली कंप्लीट हो चुका भरकर। अब यहाँ पर आप लोगों को नीचे दिया गया है ITICAT-2024 biometric identification report. तो यहाँ पर देखिए आप लोगों को आईटीआई डिस्ट्रिक्ट का नाम भरना है और डेट भरना है, जो कि आप लोगों का डेट जब आपका डॉक्यूमेंट हो, वेरिफिकेशन होगा तब आप लोग भरिएगा, ठीक है। और कैंडिडेट नेम यहाँ पर आप लोग इसे पूरा अंग्रेजी में भरिएगा, ठीक, कैपिटल टर्म भरिएगा इसको। और इसका आपका रोल नंबर क्या है वो आपके एडमिट कार्ड पर दिया है, वो भर लीजिएगा। कैटेगरी आपका क्या है वो आप भर, भर लीजिएगा। इसके बाद आपका ITICAT रैंक भर लीजिएगा, यूआर कैटेगरी के लिए कितना है और आरसीजी ईडब्ल्यूएस के लिए कितना रैंक है आप लोगों का वो भर लीजिएगा। इसके बाद आप लोगों का मोबाइल नंबर और आधार कार्ड भर लीजिएगा। और नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए आप लोगों का लेफ्ट थंब आपको यहाँ पर लगाना है, ठीक है, यानी बायां अंगूठा। इसके बाद यहाँ पर आपको सिग्नेचर करना है, सिग्नेचर ऑफ द कैंडिडेट, ठीक है। और यहाँ पर बाकी जब आप लोग वेरिफिकेशन करवाएंगे डॉक्यूमेंट तब आप लोग का यहाँ पर सिग्नेचर वहाँ के जो अधिकारी होंगे वो कर देंगे। तो इसका आप लोग प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा और दो प्रति आप लोग इसका निकलवाइएगा, ठीक है। तो आप लोगों को इसे इसी प्रकार भर लीजिएगा और डाउनलोड कर लीजिए। और जब आप लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे तब इसको साथ में आपको लेकर जाना है। तो ये दो डॉक्यूमेंट आप लोगों का हो गया। तो फाइनली आप लोग इसे डाउनलोड करके इसका प्रिंट आउट निकलवा करके भर लीजिए और रख लीजिए ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। और आप लोग कोई भी कमेंट्स है इसको लेकर के तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे कमेंट करिए, आप लोगों का सोल्यूशन हंड्रेड परसेंट बताऊँगा। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी तो आप उसे लाइक करिए, साथ में चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए। जय हिंद।